घर से दरिद्रता दूर करने के 11 महाउपाय। एक, कभी भी बाथरूम में खाली पैर नहीं जाना चाहिए। दो, लक्ष्मी जी की पूजा करने के बाद कमल का फूल उन्हें अर्पित करें। उसके बाद उसी फूल को लाल कपड़े में डालकर अपने तिजोरी में रख दें, इससे बहुत लाभ होगा। तीन, अगर आपके घर में दरिद्रता का वास है तो इसे दूर करने के लिए शुक्रवार के दिन दही और मक्खन का दान करें। चार, नारी देवी के समान होती हैं, इसलिए जिन घरों में महिलाओं की सम्मान और इज्जत नहीं की जाती वहां दरिद्रता का वास होता है। पांच, जिन घरों में शाम के समय दिए जलाए जाते हैं उस घर में दरिद्रता नहीं ठहरती। छह, अगर आप साल में एक बार तीर्थ यात्रा करके गरीबों की मदद करते हैं तो इससे भी आपके घर से दरिद्रता दूर होती है। सात, शुक्रवार के दिन बेसन, हल्दी और गुड़ किसी कुएं या गड्ढे में डाल देने से भी दरिद्रता घर से चली जाती है। आठ, जिनके घरों में उत्तर दिशा से हवा नहीं आती या फिर उत्तर दिशा में बाथरूम बना होता है वहां दरिद्रता प्रवेश करती है। अगर आपका बाथरूम उत्तर दिशा में है तो बाथरूम में नमक जरूर रखें। नौ, जिन घरों में नकारात्मक ऊर्जा का वास होता है उन घरों में मेन गेट पर सेंधा नमक रखने से नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाती है। दस, अगर आपके गुरु अपने हाथों से उपहार या तोहफा दे तो इससे भी दरिद्रता दूर होती है। ग्यारह, अगर आप रविवार और बृहस्पतिवार के दिन गेहूं का दान करने हैं तो इससे भी आपके घर से दरिद्रता दूर होने लगती है। बारह, गुरुवार के साथ साथ अगर हर दिन केले के पेड़ को जल चढ़ाया जाए और साथ ही घी का दिया लगाया जाए तो इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर आप पर कृपा बरसाती हैं। तेरह, अगर आप अपने घर में समुद्री नमक से पोछा लगाते तो है तो इससे दरिद्रता दूर होती है। चौदह, नहाते समय भी आपको नंगे पांव नहीं रहना चाहिए। पंद्रह, लक्ष्मी जी की पूजा करते समय उन पे चढ़ाए गए अक्षत के दाने एक कागज में लेकर अपने पर्स में रख ले। ऐसा करने से आपको कभी भी पैसों की कमी महसूस नहीं होगी। सोलह, प्रत्येक गुरुवार के दिन अगर आप तुलसी के पौधे में दूध चढ़ाते हैं तो माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप पर बना रहता है और घर में सुख समृद्धि आती है। सत्रह, शाम के समय पीपल के पेड़ के जड़ पर पंचमुखी दिया जलाने से भी धन की वृद्धि होती है। अठारह, अगर आप गणेश जी और माता लक्ष्मी की पूजा कर रहे हैं तो दक्षिणमुखी शंख रख के पूजा करें। पूजा करने के बाद इस शंख को अपने तिजोरी या अलमारी में जरूर रखें, इससे आपको लाभ मिलेगा। उन्नीस, एक सफेद कपड़ा लेकर उस पर केसर और चंदन घिसकर कपड़े पर अच्छे से लगा लें। उसके बाद वो कपड़ा अपने तिजोरी या फिर जहां आप पैसा रखते हैं वहां बिछा दे। ऐसा करने से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होगा। बीस, शनिवार के दिन अपने बेड के नीचे सरसों का तेल रखे। उसके बाद अगले दिन उड़द दाल के गुलगुले उसी तेल में छानकर बना लें और फिर उसे कुत्ते और गरीब को खिलाने से घर से दरिद्रता दूर होती है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि ऐसी ही वीडियो हम हमेशा आपके लिए ला सकते। धन्यवाद।